Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो इस Video में हम लोग बात करने वाले हैं Assignment के Marks के ऊपर। IGNOU ने जुलाई 2020 सेशन के लिए जितने भी स्टूडेंट ने Assignment सबमिट किया था, चाहे ऑनलाइन किया हो या ऑफलाइन किया हो या जिस भी Regional Centre से वो बिलोंग करते हो, उनका Assignment का Marks अपडेट करना स्टार्ट कर दिया गया है। पहले बहुत कम ही Regional Centre थे जहां से Assignment के Marks अपडेट हो रहे थे, लेकिन अभी मैंने चेक किया जितने भी Regional Centre थे सभी जगह से कुछ कुछ सब्जेक्ट के Assignment के Marks अपडेट करना स्टार्ट कर दिया गया है। तो मैं आप लोग को दिखा दूंगा कि कौन-कौन से Regional Centre से Assignment के Marks अपडेट कर दिए गए हैं। अगर आपका Marks अपडेट नहीं किया गया है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, अगर Marks अपडेट नहीं हो रहे हैं तो उसका क्या वजह है, हर एक चीज के बारे में हम लोग इस Video में डिटेल में बात करने वाले हैं। बस आप लोग Video को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। Video पसंद आए तो Video को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसी तरह से ट्रस्टेड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। और किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कि कैसे कॉल करना है, ऊपर कार्ड में दिया Video का लिंक चेक करें, उससे आपको समझ में आ जाएगा। Assignment का स्टेटस चेक करने के लिए आप लोग को इस पोर्टल पे आना होगा जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस पोर्टल पे आने के बाद से आपको अपना 9 डिजिट या 10 डिजिट का इनरोलमेंट नंबर पुट करना होता है। यहाँ पे आपका रिस्पेक्टिव प्रोग्राम, अ, पुट करना होगा। उसके बाद से सबमिट करोगे तो आपका Assignment का स्टेटस शो करेगा, जिस तरीके से ये स्टूडेंट का Assignment का स्टेटस शो कर रहा है। यहाँ पे तीन तरह की बातें लिखी हुई होती है, receive to be process, receive and in process और check grade card status for detail. जैसे रिसीव टू बी प्रोसेस का मतलब ये होता है कि आपका Assignment, अ, रिसीव हो गया स्टडी सेंटर में, लेकिन अभी चेकिंग नहीं हुआ है। रिसीव एंड इन प्रोसेस का मतलब होता है कि आपका Assignment रिसीव भी हो गया है, चेकिंग भी हो गया है, Marks भी, अ, उसमें चढ़ा दिया गया है, बस वो ग्रेड कार्ड में ऐड होना बाकी है। और जब check grade card status for details show करे तब that means कि आपका Marks भी ग्रेड कार्ड में ऐड हो गया है। यहाँ पे रिसीव एंड इन प्रोसेस भी जब शो करता है तब भी आप लोग का ग्रेड कार्ड में Marks ऐड कर दिया जाता है, तब भी आप लोग चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो मैंने अलग अलग जितने भी Regional Centre है उन सभी का Assignment का स्टेटस चेक करने का कोशिश किया, जो भी अलग अलग रीजन से बिलोंग करते हैं। तो मैंने देखा कि जितने भी अदर, अ, रीजन है, जैसे कोहिमा है, अ, चंडीगढ़ का मैंने चेक किया, दिल्ली वन का चेक किया, कोलकाता का चेक किया, करनाल का चेक किया, सभी में कुछ कुछ सब्जेक्ट के Assignment के Marks अपडेट हो गए हैं। यहाँ पे देखो, अ, ये स्टूडेंट, अ, कोलकाता रीजन के हैं, कुछ दिल्ली रीजन के हैं, सभी का यहाँ पे देखो डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम का भी मैंने चेक किया, अ, मास्टर डिग्री का, मास्टर ऑफ इकोनॉमिक्स का, बीएजी का, बीकॉम जी का, बीएससी जी का, अ, मास्टर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, ठीक है, अ, यहाँ पे देख लो ये एमबीए का है। उसके अलावा भी और भी, अ, एमकॉम का भी मैंने चेक किया, तो सभी का Assignment का Marks कुछ कुछ अपडेट कर दिया गया। यहाँ पे देखो 26 अक्टूबर तक स्टेटस शो कर रहा है, किसी का 28 अक्टूबर तक स्टेटस शो कर रहा है, तो, अ, Marks अपडेट होना स्टार्ट हो गया सभी Regional Centre का। तो आप लोग भी अपना अपना Assignment का Marks चेक कर लो और स्टेटस चेक कर लो कि आपका स्टेटस क्या शो कर रहा है। अगर receive and in process show करेगा तो आप अपना चे-, अ, ग्रेड कार्ड चेक कर सकते हो, वहां पे आपका Marks अपडेट हो गया होगा। और यहाँ पे टू बी प्रोसेस अगर शो कर रहा है that means कि कुछ दिनों में Marks आपका ऐड हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे मैं एक और चीज क्लियर कर देना चाहूंगा कि बहुत से स्टूडेंट हैं जिनका रिसीव एंड इन प्रोसेस जब स्टेटस शो करता है तभी Marks ऐड हो जाता है, और बहुत से स्टूडेंट हैं जिनका check grade card status for detail जब शो करता है तब जाके Marks ऐड होता है, ठीक है। तो उसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। अगर आपका receive and in process show कर रहा है और फिर भी Marks ऐड नहीं हुआ है तो आप लोग चाहें तो check grade card status for detail जब शो करे तब चेक करें, या रिसीव एंड इन प्रोसेस जब शो करता है तब चेक करें, दोनों में ही Marks ऐड कर दिया जाता है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि बहुत से स्टूडेंट अभी पैनिक कर रहे हैं कि अभी तक उनका मार्क्स अपडेट नहीं हुआ है तो कहीं रिजेक्ट तो नहीं हो गया, लेकिन ऐसी बात नहीं है। मैं आप लोग को नॉर्मल सिनेरियो बता रहा हूँ कि क्यों आप लोग का मार्क्स अपडेट होने में टाइम लग रहा है। देखो, सबसे पहला वजह यह है कि आप लोग का Assignment ही बहुत लेट तक सबमिट हुआ है, प्लस ऑनलाइन सबमिट हुआ है। ऑनलाइन सबमिट होने की वजह से क्या है कि चेकिंग करने में दुश्वारी हो रही है। बहुत से स्टडी सेंटर के जो टीचर हैं जो आपका Assignment चेक करते हैं वो हैबिचुएटेड नहीं है ऑनलाइन चेकिंग करने में, जिसकी वजह से उनको दिक्कत हो रहा है। ये मैंने कुछ कुछ स्टडी सेंटर के स्टाफ से बात किया तब मुझे पता चला डिफरेंट डिफरेंट स्टडी सेंटर के स्टाफ वो यही बता रहे थे कि थोड़ा सा दिक्कत तो हो रहा है। और प्लस उनका यह भी कहना था कि अभी पैनिक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अभी ये नॉर्मल सिनेरियो है, आप लोग का लेट से Assignment सबमिट हुआ है, प्लस Assignment जब सबमिट होता है उससे कम से कम चार मंथ तक तो लगता ही है Assignment का मार्क्स अपडेट होने में, क्योंकि इससे पहले जब ऑफलाइन Assignment सबमिट होते थे तब जून सेशन के लिए Assignment सबमिट करने का लास्ट डेट तीस अप्रैल रहता था और मार्क्स सभी स्टूडेंट के ऑलमोस्ट थर्टी फर्स्ट अगस्त लगी जाते थे अपडेट होने में। ठीक है, कुछ कुछ स्टूडेंट का बाकी रह जाता था जिनका फाउंडेशन कोर्स रहता है या फिर उनका पेपर मिसमैच हो जाता है, तब उनका टाइम लगता था, लेकिन थर्टी फर्स्ट अगस्त तक ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट के मार्क्स अपडेट हो जाते थे। अब उस हिसाब से अगर आप लोग देखोगे तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक तो आप लोग का Assignment का Assignment ही सबमिट हुआ है, तो अगर तीस नवंबर तक भी मार्क्स अपडेट होते हैं तभी कोई दिक्कत की बात नहीं है। तीस नवंबर तक तो ऑलमोस्ट जितने भी स्टूडेंट हैं सभी का मार्क्स अपडेट हो जाएगा। और मैंने दिखाया भी कि ऑलमोस्ट जितने भी Regional Centre हैं सभी ने मार्क्स अपडेट करना स्टार्ट कर दिया और कुछ कुछ पेपर का तो अपडेट हो ही गया है और तीस नवंबर तक आते आते सबका मार्क्स अपडेट हो जाएगा। अगर तीस नवंबर तक भी अगर आपका मार्क्स अपडेट नहीं होता है तब आपको स्टडी सेंटर से कॉन्टैक्ट करने की जरूरत है। स्टडी सेंटर विजिट नहीं कर सकते तो आप लोग इस ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हो assignment at the rate IGNOU dot A C dot in. ये Assignment को लेकर जितने भी क्वेरीज होती है उसके लिए अलग से एक ईमेल आईडी बनाया गया है जो कि एक ऑफिशियल है सतीश कुमार, वो इसको हैंडल करते हैं। तो आप लोग यहाँ पे मेल कर सकते हो अगर आपका मार्क्स अपडेट नहीं हुआ हो तब, या फिर क्वेश्चन पेपर में अपडेट नहीं हुआ है, या क्वेश्चन पेपर में कोई इशू है, या कोई भी चीज Assignment के रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज होती है आप लोग यहाँ पे मेल कर सकते हो, इशू रिजॉल्व हो जाएगा। मार्क्स अपडेट करने के लिए यहाँ पे दिक्कत तब होता है जब स्टडी सेंटर वाले ने ही मार्क्स नहीं भेजा है, क्योंकि आप लोग का जो पेपर चेकिंग होता है Assignment का वो स्टडी सेंटर में होता है। स्टडी सेंटर ने मार्क्स भेज दिया फिर भी आपका मार्क्स अपडेट नहीं हुआ है तब यहाँ से वो ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर स्टडी सेंटर ने ही मार्क्स नहीं भेजा है तो फिर यहाँ से मीन्स सॉल्व नहीं होगा। इसलिए सबसे पहले बोला जाता है अगर मार्क्स अपडेट ना हो तो स्टडी सेंटर विजिट करने के लिए, क्योंकि वहीं से मार्क्स भेजा जाता है, वहीं पे पेपर चेकिंग होता है। तो पहले आप स्टडी सेंटर जाओ, अगर वहां से कुछ इशू मीन्स रिजॉल्व ना हो या वहां पे उन्होंने बोला कि हमने मार्क्स भेज दिया है तो आप लोग यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो assignment at the rate IGNOU dot A C dot in पे। और या फिर एक और ऑप्शन है कि आप लोग igram पोर्टल पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। यहाँ पे बस ग्रीवियंस कैटेगरी में Assignment सेलेक्ट करना और सब्जेक्ट में अपडेशन ऑफ मार्क्स सेलेक्ट करना, नेक्स्ट करना, उसके बाद से यहाँ पे सभी डिटेल फिलअप करना होगा और यहाँ पे क्वेरीज में लिख देना कि आपका मार्क्स अपडेट नहीं हुआ है। यहाँ पे चूज फाइल में जो भी आपका रिसीट होगा जो आपने Assignment सबमिट किया था या अगर ऑनलाइन सबमिट किया था तो ईमेल का जो स्क्रीनशॉट होगा सेंड मेल का, वो आप यहाँ पे अटैच कर सकते हो, या फिर गूगल फॉर्म से सबमिट किया होगा तो वहाँ पे जो एक्नॉलेजमेंट आता है उसको अटैच कर सकते हो, या नहीं भी करोगे तब भी हो जाएगा और इस तरीके से भी Marks अपडेट हो जाते हैं। लेकिन ये चीज अभी करने की जरूरत नहीं है, अभी तीस नवंबर तक कम से कम वेट कर लो, उसके बाद से करना, क्योंकि अभी फर्स्ट प्रायोरिटी फाइनल ईयर के स्टूडेंट को दिया जा रहा है जिनका एग्जाम सितंबर में कंडक्ट करवाया गया था, क्योंकि उनके Assignment के Marks की वजह से उनका डिग्री रुका हुआ था, इसलिए उनका Assignment का Marks जल्दी जल्दी अपडेट किया जा रहा है। बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं उनका भी Marks अपडेट किया जा रहा है, लेकिन कुछ कुछ स्टूडेंट का अभी Marks पेंडिंग है, कुछ कुछ सब्जेक्ट का Marks पेंडिंग है, जो कि तीस नवंबर तक होपफुली अपडेट हो जाएगा। जब अपडेट हो जाएगा उसके बाद से आप लोग ग्रेड कार्ड में Marks चेक कर सकते हो, ग्रेड कार्ड में ही आपके Marks शो होते हैं। लेकिन जितने भी न्यू स्टूडेंट है जिन्होंने बीएसजी, बीकॉम जी और बीएससी जी में एडमिशन लिया है, उनको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि उनका अभी जो प्रोग्राम कोड है वो अभी ग्रेड कार्ड स्टेटस वाले सेक्शन में ऐड नहीं किया गया, जो कि टेन टू फिफ्टीन डेज में ऐड कर दिया जाएगा। उसके बाद से आप लोग भी चेक कर सकते हो। बाकी अदर जितने भी प्रोग्राम के स्टूडेंट है वो लोग का तो प्रोग्राम कोड यहाँ पे दिया हुआ है, तो वो लोग आराम से चेक कर सकते हैं। सिर्फ बीएसजी, बीकॉम जी और बीएससी जी के स्टूडेंट को यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, जब यहाँ पे आ जाएगा, ऐड हो जाएगा, उसके बाद से वो लोग चेक कर सकते हैं। सो ये सब था इस Video में आप लोग को Assignment के Marks के रिलेटेड अपडेट देना चाह रहा था, क्योंकि इससे पहले भी बहुत से Regional Centre की तरफ से अपडेट किए जा रहे थे, लेकिन सभी Regional Centre की तरफ से अभी अपडेट होना स्टार्ट नहीं किया गया था। जब सभी Regional Centre की तरफ से अपडेट होना स्टार्ट हो गया, मैंने चेक किया, सभी Regional Centre के कुछ ना कुछ सब्जेक्ट के Marks अपडेट कर दिए गए हैं, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग को बता दूं ताकि आप लोग भी अपने अपने Assignment का Marks चेक कर लो। और अगर आपका अपडेट नहीं हुआ है तो कोई पैनिक की जरूरत नहीं है, अभी भी टाइम है, अभी तीस नवंबर तक भी अगर Marks अपडेट होगा तब भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर अपडेट ना हो तब उसके बाद से आपको स्टडी सेंटर जाने की जरूरत है या igram पे कंप्लेन करने की जरूरत है। अभी बिल्कुल भी पैनिक करने की जरूरत नहीं है, तीस नवंबर तक आप लोग का अपडेट हो जाएगा। चेकिंग Process में है, थोड़ा सा टीचर लोग को टाइम लग रहा है क्योंकि ऑनलाइन सबमिट किया गया है, बहुत से पीडीएफ फाइल सही से स्कैन नहीं किया गया है, वो चेकिंग करने में दुश्वारी हो रही है या बहुत सारा अदर अदर इशू है जिसकी वजह से थोड़ा सा लेट हो रहा है, लेकिन अपडेट हो जाएगा। लेकिन बीएसजी, बीकॉम जी और बीएससी जी के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका स्टेटस भले रिसीव एंड इन Process या receive to be process show कर रहा है, लेकिन उनका Marks अभी ग्रेड कार्ड में ऐड नहीं किया गया है, क्योंकि ग्रेड कार्ड में उनका अभी सेक्शन बनाया नहीं गया है। अभी बीएसजी, बीकॉम जी और बीएससी जी का सेक्शन कुछ दिनों में अपडेट कर दिया जाएगा, तब आपका Marks ग्रेड कार्ड में ऐड हो जाएगा, उस वक्त आप लोग चेक कर लेना। तो यही सब थे इस Video में, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को Video पसंद आया होगा, इसलिए Video को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी मैं अवेलेबल हूँ, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। So thank you so much for watching this video, have an awesome day, thank you so much.